Hello viewers, notebook IAS में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे सौर मंडल के पिंडों के बारे में। अंतर्राष्ट्रीय खगोल शास्त्री संघ यानी कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन आईएयू की प्राग सम्मेलन 2006 के अनुसार सौर मंडल में मौजूद पिंडों को तीन श्रेणियों में बांटा गया है। पहला है परंपरागत ग्रह, जिसके अंतर्गत बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण एवं वरुण शामिल हैं। दूसरा है बौने ग्रह, इसके अंतर्गत प्लूटो, चेरॉन, सेरस 2003 यूबी 313 शामिल हैं। और तीसरा है लघु सौरमंडलीय पिंड, इसके अंतर्गत धूमकेतु, उपग्रह व अन्य छोटे खगोलीय पिंड शामिल हैं। ग्रह वे खगोलीय पिंड हैं जो कुछ शर्तों को पूरा करते हों, जैसे कि सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करता हो, उसमें पर्याप्त गुरुत्वाकर्षण बल हो जिससे वह गोल स्वरूप ग्रहण कर सके, उसके आसपास का क्षेत्र साफ हो यानी उसके आसपास अन्य खगोलीय पिंडों की भीड़भाड़ ना हो। ग्रहों की यह परिभाषा आईएनयू की प्राग सम्मेलन अगस्त 2006 ईस्वी में तय की गई है। ग्रह की इस परिभाषा के आधार पर यम यानी कि प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से निकाल दिया गया, जिससे परंपरागत ग्रहों की संख्या 9 से घटकर 8 रह गई। यम को बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया है तथा ग्रहों को दो भागों में विभाजित कर दिया गया है। पहला है पार्थिव या आंतरिक ग्रह यानी कि टेरेस्ट्रियल और इनर प्लैनेट। बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल को पार्थिव ग्रह कहा जाता है क्योंकि ये पृथ्वी के सदृश होते हैं। ये सूर्य व क्षुद्र ग्रहों की पट्टी के बीच स्थित हैं, इसीलिए इसे आंतरिक या भीतरी ग्रह भी कहते हैं। ये सूर्य के सबसे निकट हैं, ये चट्टानों से बने हुए हैं। दूसरी श्रेणी में है बृहस्पति या बाह्य ग्रह यानी कि जोवियन और आउटर प्लेनेट। बृहस्पति, शनि, अरुण व वरुण को बृहस्पति ग्रह कहा जाता है। ये सूर्य से बहुत दूर हैं तथा बहुत बड़े आकार के हैं। ये गैस और तरल पदार्थों से बने हुए हैं। मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि इन पांच ग्रहों को नंगी आंखों से देखा जा सकता है। आकार के अनुसार ग्रहों का क्रम घटते क्रम में है बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं बुध। अर्थात सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति एवं सबसे छोटा ग्रह बुध है। घनत्व के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में है शनि, अरुण, बृहस्पति, नेपच्यून, मंगल, शुक्र, बुध एवं पृथ्वी। अर्थात सबसे कम घनत्व शनि का है और सबसे अधिक घनत्व पृथ्वी का है। सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण यानी कि यूरेनस एवं वरुण यानी कि नेपच्यून। यानी सूर्य के सबसे निकट का ग्रह बुध एवं सबसे दूर स्थित ग्रह वरुण है। द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में बुध, मंगल, शुक्र, पृथ्वी, अरुण, वरुण, शनि एवं बृहस्पति यानी न्यूनतम द्रव्यमान वाला ग्रह बुध एवं अधिकतम द्रव्यमान वाला ग्रह बृहस्पति है। परिक्रमण काल के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण एवं वरुण है। परिभ्रमण काल के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में बृहस्पति, शनि, वरुण, अरुण, पृथ्वी, मंगल, बुध एवं शुक्र। अपने अक्ष पर झुकाव के आधार पर ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में शुक्र, बृहस्पति, बुध, पृथ्वी, मंगल, शनि, वरुण एवं अरुण।
शुक्र एवं अरुण को छोड़कर अन्य सभी ग्रहों का घूर्णन एवं परिक्रमण की दिशा एक ही है। शुक्र एवं अरुण के घूर्णन की दिशा पूर्व से पश्चिम यानी कि क्लॉकवाइज है, जबकि अन्य सभी ग्रहों के घूर्णन की दिशा पश्चिम से पूर्व यानी कि एंटी क्लॉकवाइज है। अब जानते हैं बुध यानी कि मरक्यूरी के बारे में। यह सूर्य का सबसे नजदीकी ग्रह है, जो सूर्य निकलने के दो घंटा पहले दिखाई देता है। यह सबसे छोटा और सबसे हल्का ग्रह है, इसके पास कोई उपग्रह नहीं है। इसका सबसे विशिष्ट गुण है इसमें चुंबकीय क्षेत्र का होना। यह सूर्य की परिक्रमा सबसे कम समय में पूरी करता है, अर्थात यह सौर मंडल का सर्वाधिक कच्ची गति वाला ग्रह है। यह दिन अति गर्म व रातें बर्फीली होती हैं। इसका तापांतर सभी ग्रहों में सबसे अधिक यानी कि 600 डिग्री सेंटीग्रेड है। इसका तापमान रात में माइनस एक सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड व दिन में चार सौ सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। अब जानते हैं शुक्र यानी वेनस के बारे में। यह पृथ्वी का निकटतम सबसे चमकीला एवं सबसे गर्म ग्रह है। इसे साँझ का तारा या भोर का तारा कहा जाता है, क्योंकि यह शाम में पश्चिम दिशा में तथा सुबह पूरब की दिशा में आकाश में दिखाई पड़ता है। यह अन्य ग्रहों के विपरीत दक्षिणावर्त यानी कि क्लॉकवाइज चक्रण करता है। इसे पृथ्वी का भगिनी ग्रह कहा जाता है। यह घनत्व, आकार एवं व्यास में पृथ्वी के समान है। यह पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह है और इसके पास कोई उपग्रह नहीं है। अब जानते हैं बृहस्पति यानी जुपिटर के बारे में। यह सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। इसे अपनी धुरी पर चक्कर लगाने में 10 घंटा सबसे कम और सूर्य की परिक्रमा करने में 12 वर्ष लगते हैं। बृहस्पति का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान का लगभग एक हजारवां भाग है। इसके उपग्रह गैनीमीड यानी कि पीले रंग का सभी उपग्रहों में सबसे बड़ा उपग्रह है। अब जानते हैं मंगल यानी कि मार्स के बारे में। इसे लाल ग्रह यानी कि रेड प्लेनेट कहा जाता है। इसका रंग लाल आयरन ऑक्साइड के कारण है। यहाँ पृथ्वी के समान दो ध्रुव हैं तथा इसका कक्षा तली 25 डिग्री सेंटीग्रेड के कोण पर झुका हुआ है, जिसके कारण यहाँ पृथ्वी के समान ऋतु परिवर्तन होता है। इसके दिन का मान एवं अक्ष का झुकाव पृथ्वी के समान है। यह अपनी दूरी में चौबीस घंटे में एक बार पूरा चक्कर लगाता है। इसके दो उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस, और सूर्य की परिक्रमा करने में इसे छह सौ सत्तासी दिन लगते हैं। अब जानते हैं शनि यानी कि सैटर्न के बारे में। यह आकार में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसकी विशेषता है इसके तल के चारों ओर वलय का होना। वलय का अर्थ है मोटी प्रकाश वाली कुंडली। वलय की संख्या सात है। यह आकाश में पीले तारे के समान दिखाई पड़ता है तथा इसका घनत्व तो सभी ग्रहों एवं जल से भी कम है, यानी इसे जल में रखने पर यह तैरने लगेगा। शनि का सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है, जो सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। यह आकार में बुध के बराबर है। टाइटन की खोज सोलह सौ पैंसठ में डेनमार्क के खगोल शास्त्री क्रिश्चियन हाइजेंस ने की थी। यह एकमात्र ऐसा उपग्रह है जिसका पृथ्वी जैसा स्वयं का सघन वायुमंडल है। अब जानते हैं अरुण यानी कि यूरेनस के बारे में। यह आकार में तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसका तापमान लगभग 215 डिग्री सेंटीग्रेड है। इसकी खोज सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में विलियम हर्शेल द्वारा की गई थी। इसके चारों ओर नौ वलयों में पांच वलयों का नाम अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा एवं इप्सिलॉन है।
यह अपने अक्ष पर दक्षिणावर्त घूमता है, जबकि अन्य ग्रह वामावर्त घूमते हैं। यहाँ सूर्योदय पश्चिम की ओर एवं सूर्यास्त पूरब की ओर होता है और इसके सभी उपग्रह भी पृथ्वी की विपरीत दिशा में परिभ्रमण करते हैं। ये अपनी धुरी पर सूर्य की ओर अत्यधिक झुका हुआ है। अब जानते हैं वरुण यानी कि नेपच्यून के बारे में। इसकी खोज अठारह ईस्वी में जर्मन खगोल शास्त्री जहान गाले ने की है। नई खगोलीय व्यवस्था में यह सूर्य के सबसे दूर स्थित ग्रह है। इसके चारों ओर अति शीतल मीथेन का बादल छाया हुआ है। इसके उपग्रहों में ट्राइटन प्रमुख है। अब जानते हैं पृथ्वी यानी कि अर्थ के बारे में। पृथ्वी आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर बने लंब से साढ़े तेईस डिग्री यानी कि तेईस डिग्री तीस मिनट झुका हुआ है। दूसरे शब्दों में पृथ्वी का अक्ष पृथ्वी की कक्षा तल से छह सौ बासठ डिग्री यानी कि 6630 का कोण बनाता है। यह सौर मंडल का एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन है तथा इसका एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। इसका विषुवतीय व्यास बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर और ध्रुवीय व्यास बारह हजार सात सौ तेरह दशमलव छह किलोमीटर है। दोनों व्यासों का अंतर 43 किलोमीटर है। पृथ्वी का औसत व्यास 12,742 किलोमीटर है। इसकी गणना सर्वप्रथम इरेटोस्थनीज ने की थी। सूर्य से पृथ्वी की दूरी एक सौ उनचास दशमलव छह मिलियन किलोमीटर है। यह अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व यानी कि 1610 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 23 घंटे छप्पन मिनट और 4 सेकंड में एक चक्कर पूरा लगाती है। पृथ्वी की इस गति को घूर्णन या दैनिक गति कहते हैं। इस गति से दिन और रात होते हैं। पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करने में तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड लगभग तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटे का समय लगता है। इस समय अवधि के दौरान परिक्रमा पूरी करने में पृथ्वी का माध्य वेग लगभग 30 किलोमीटर प्रति सेकंड यानी कि उनतीस दशमलव आठ किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। सूर्य के चतुर्दिक पृथ्वी के इस परिक्रमा को पृथ्वी की वार्षिक गति अथवा परिक्रमण कहते हैं। पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा करने में लगे समय को सौर वर्ष कहा जाता है। प्रत्येक सौर वर्ष कैलेंडर वर्ष से लगभग छह घंटा बढ़ जाता है, जिसे हर चौथे वर्ष में लीप वर्ष बनाकर समायोजित किया जाता है। लीप वर्ष तीन सौ छियासठ दिन का होता है, जिसके कारण फरवरी माह में 28 के स्थान पर 29 दिन हो जाते हैं। पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन इसकी अक्ष पर झुके होने के कारण व सूर्य के सापेक्ष इसकी स्थिति में परिवर्तन यानी कि वार्षिक गति के कारण होती है। वार्षिक गति के कारण ही पृथ्वी पर दिन रात छोटा बड़ा होता है। आकार एवं बनावट की दृष्टि से पृथ्वी शुक्र के समान है। जल की उपस्थिति के कारण इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है। सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट का तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है, जो अल्फा सेंचुरी समूह का एक तारा है। यह पृथ्वी से चार दशमलव दो दो प्रकाश वर्ष दूर है। यह सूर्य का भी निकटतम तारा है। अब जानते हैं चंद्रमा यानी कि मून के बारे में। चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान सेलेनोलॉजी कहलाता है। चंद्रमा पर धूल के मैदान को शांति सागर कहते हैं। यह चंद्रमा का पिछला भाग है जो अंधकारमय होता है। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर स्थित लीबनिट्स पर्वत पैंतीस हजार फीट यानी कि दस हजार छह सौ अड़तालीस मीटर चंद्रमा का उच्चतम पर्वत है। चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा लगभग 27 दिन 8 घंटे में पूरी करता है और इतने ही समय में अपने अक्ष पर एक घूर्णन करता है। यही कारण है कि चंद्रमा का सदैव एक ही भाग दिखाई पड़ता है। पृथ्वी से चंद्रमा का सत्तावन प्रतिशत भाग को देख सकते हैं।
चंद्रमा का अक्ष तल पृथ्वी की अक्ष के साथ अट्ठावन दशमलव चार आठ डिग्री का कोण बनाता है। चंद्रमा पृथ्वी के अक्ष के लगभग समानांतर है। इसका परिक्रमण पथ भी दीर्घ वृत्ताकार है। चंद्रमा का व्यास 3480 किलोमीटर तथा द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का लगभग एक बटे इक्यासीवां है। चंद्रमा एवं पृथ्वी के बीच की औसत दूरी तीन लाख चौरासी हज़ार तीन सौ पैंसठ किलोमीटर है। सूर्य के संदर्भ में चंद्रमा की परिक्रमा की अवधि उनतीस दशमलव पाँच दिन, यानी कि उनतीस दिन बारह घंटे चवालीस मिनट और दो दशमलव आठ सेकंड होती है। इस समय को एक चंद्रमास या साइनोडिक मास कहते हैं। अपोलो के अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा लाए गए चट्टानों से पता चला है कि चंद्रमा भी उतना ही पुराना है जितना पृथ्वी, यानी कि 460 करोड़ वर्ष। इन चट्टानों में टाइटेनियम अधिक मात्रा में पाई गई है। अब जानते हैं सुपरमून। जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट होता है तो उस स्थिति को सुपरमून कहते हैं। इसे पेरीजी फुल मून भी कहते हैं। इसमें चाँद 14 परसेंट ज़्यादा बड़ा तथा 30 परसेंट अधिक चमकीला दिखाई पड़ता है। सुपरमून शब्द वर्ष उन्नीस में ज्योतिषी रिचर्ड नोल द्वारा किया गया था। ब्लू मून, एक कैलेंडर माह में दो पूर्णिमाएँ हो तो दूसरी पूर्णिमा का चाँद ब्लू मून कहलाता है। इसका मुख्य कारण दो पूर्णिमाओं के बीच अंतराल 31 दिनों से कम होता है। ऐसा दो तीन साल पर होता है। अगस्त 2012 में दो पूर्णिमा दो व इकतीस अगस्त देखे गए थे। इनमें से 31 अगस्त के पूर्णिमा को ब्लू मून कहा गया। जब किसी वर्ष विशेष में दो या अधिक माह में ब्लू मून के होते हैं, मून ईयर कहा जाता है। वर्ष 2018 ब्लू मून ईयर था। वर्ष 2018 में पहला ब्लू मून 31 जनवरी और दूसरा ब्लू मून 31 मार्च को हुआ था। अब जान लेते हैं बौने ग्रह के बारे में। इसमें पहला है यम यानी कि प्लूटो। अगस्त 2006 की आईएयू की प्राक सम्मेलन में ग्रह कहलाने के मापदंड पर खरे नहीं उतरने के कारण यम को ग्रह की श्रेणी से अलग कर बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया है। यम को ग्रह की श्रेणी से निकाले जाने के कारणों में आकार में चंद्रमा से छोटा होना, इसकी कक्षा का वृत्ताकार नहीं होना और वरुण की कक्षा को काटना आदि शामिल थे। सेरस, इसकी खोज इटली के खगोल शास्त्री पियाजी ने किया ने किया था। आईएयू की नई परिभाषा के अनुसार इसे बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया है। इसे संख्या एक से जाना जाएगा। इसका व्यास बुध के व्यास का एक बटे पांचवा भाग है। अन्य बौने ग्रह हैं वेरान एवं 2003 यूबी तीन सौ तेरह इरिस। ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल नोटबुक आईएएस को।